कालेज में नहीं नहीं आई है इसलिए मेरे टेरर को नहीं जानती है तू नहीं नहीं है इसलिए बच गई है अब जा जा आना चलो करें लगता है बहुत देर से वेट कर रहे हो बहुत बढ़िया लग रहा है बहुत बढ़िया है या ठीका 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 यह बढ़ाई मुझे पसंद नहीं है इस मैं ट्यूटी मतलब की फ्लाइट का अविशकार करने वाला राइड ब्रदर्स और फ्लाइट में बढ़नने वाला ये टाइड ब्रदर्स अब देखा जाए तो हिंदुस्तान का नया भविष्य मेरे दिमाग के गड़ाउन में पढ़ाई नहीं बहुत बढ़ा अविश पब्लिक को डिस्टर्ब करके ट्राफिक को जाम करके मेरे बदन की चमली चील कर अरे बात सुनिये मेरे इस सॉलिट दिमाग का अपनी काली जबान से कचुमर मत बनाना गुर्प अफ कॉलेज में 1560 नए चात्रा आया है है हमारे कॉलेज में मैस जिपार्टमेंट में वसंता नाम की एक लड़की ने जॉइंग किया है चाहे कुछ भी कहो अरे वह सर आप प्रिंसिपल हो यह क्यों मूल जाते हो लड़की के बारे में अरे वह ऐसे क्यों बोल र हमें कहीं मत जाना बोलके यह डिपार्टमेंट डिपार्टमेंट जाके घुमेगा और कौन कहां है नोट करके आएगा अगे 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 बेबी जब बेबी आईगी ना उसे जूले में डालके जूला ले ना बहला कौन से दिन वह जल्दी आई है आने दो उसकी खबर लूगी आप आईए बैठीए यह क्या काम खतम करते घर चला जाना चाहिए ना तुम समस्ती क्यों नहीं हो कोई बात नहीं आपकी सिवा इस संसार में भला हमारा और कौन है वो सब तो ठीक है मैं इसलिए बोल रहा हूं बस बस आप गुमाफिरा के क्या बोलना चाहते मैं जानती हूं बेटी का सपोर्ट करके इस बिचारी को क्यों ढांट रहे हो क्यों लक्षमी जवान लड़की अगर इतनी देर से घर लोटेगी तो हमें चिंता होगी या नहीं जब तक वो नहीं आती यह नहीं खाते हैं इनके खाए भी न तुम घर नहीं जाती हो अब वो कब आएगी और तुम कब जाओगी एई इधर आ बच्ची पर गुसा मत होईएगा क्योरी तु कहां गूंकर आ रही है वो मा क्या है वो वो बोल रही है अरुन तेरे साथ ही कॉलिज गया था ना वो सीधा घर आ गया ना उसमें जो जिम्मेदारी है उसकी आधी भी तुझ में है बात सुन नुमा तुझ से कितनी बार कहा है दोनों को कंपेर मत किया कर मेरी बात सुनिये मैं भी करोणपती के घर से आई हूँ लेकिन हमारे माबापने इसके जैसा नहीं पाला उस लड़के को अरुन को देखिये कितनी जिम्मेदारी से पड़ता है मा क्या हो गया है रो क्यों रही हो तेरे बारे में सूच कर ही हमारे इस घर के मालिक मालकिन उनकी बेटी वसंता ये सब तेरे उपर कितना विश्वास रखे हुए हैं पता है कोई भीदभाव समझे भी ना एक नौकरानी की बेटे को खुद की बेटी के कॉलेज में एड्मिशन दिलाकर आज पूरी पढ़ाई का खर्चा उठा रहे हैं ये सब और कौन करेगा अब छोड़ो न मा क्यूं ये सब सोच के आसू बाहर रही हो बात वो नहीं है उस दिन जब मालिक ने कॉलेज में तेरी फीज भर दी तो उस पल तेरे उपर उनका भी हक आगया है अब तेरे लिए मैं ना हूँ तो भी चलेगा क्योंकि सब कुछ वहीं है तो खुब पढ़ाई करके उनके विश्वास पर खरा उतरना इस मा का बस यही एक सपना है इस साइस का कोई इंजिन नहीं है इसलिए इस चुटके को रूज एक बातली खरीद के देखता हूं और इसके सर पे रखे घुनना पड़ता है अगर तुझे किताब चिपकाने थी तो मुझसे गोंद लेना था ना उसके बदले पेड से क्यों मुझे गोंद नहीं चाहिए थूचाइए यहानि कुल मिला के तू कॉलेज में कुछ करना च चाहता है तू दो तू एसे मांग रहा है जैसे बराबर वाले से शक्कर मांग रहा हूऊ मैं तरा पड़ोसी नहीं यहां का विलन हूँ यह बात है जब तु लकेजी पढ़ रहा था तब यह hero था और अभी school पढ़ते समय यह hero है इतना ही नहीं अब college पढ़ते समय भी सिर्फ यह ही है जो hero है इसका मेरे साथ क्या संबंध है अभी जो तुने मेरा रास्ता रोखा उससे क्या संबंध है उससे संबंध है कल जो नई लड़की जॉइन हुई है मेरे ग्रूप में वसंता अगर उसके साथ किसी ने कुछ किया यह क्या वे blood group की तरह बोल रहा है कल ही तो वो जॉइन हुई है इतने में ही तेरे ग्रूप में आ गई है तू लगता है बातों से नहीं मानेगा तू बच गया वरना तू तो गया था आओ रून आओ अंदर आओ इतने गुमसुम क्यों हो ऐसी कोई बात नहीं है सर आपसे मुझे कुछ बात करनी थी मेरी बात अगर भुरी लगे तो गुसा मत हुईगा मैं तुम पर कब गुसा हुआ हूँ तुम वैसा कुछ करते नहीं जो भी बात है बोलो मुझे लगता है मुझे कोई पार्ट टाइम जॉब करना चाहिए क्यों ऐसी क्या जरूरत पड़ गई जरूरत तो नहीं है सर मेरी और मा की आपने बहुत सारी हेल्प की है जिसका अहसान चुकाना मुझकिल है लेकिन फिर भी अपनी पूरी कोशिश से कुछ न कुछ करना चाहता हूँ कॉलेज में भी जॉइन हो गया हूँ एक्स्ट्र टेम काफी है उसे यूज करने के लिए कुछ आप जो हम पर प्यार रखते हैं उससे मैं अक्सर परिशान हो जाता हूँ सर अरुन सबसे पहले ये समझ लो इस सुलजंत का कारण पता है हमेशा कहते हो कि मैंने तुमारे लिए बहुत कुछ किया है वही वैसा मैंने कुछ नहीं किया तुमारे मां बहुत काम करती है तुम भी घर के बहुत काम संभालते हो मैं जस्ट हिल्प कर रहा हूँ, बस तुम अच्छी पड़ाई करते हो, अकलमंद हो तुमारी काबिलये बेकार ना जाए, इसलिए हिल्प कर रहा हूँ चोटा सा कोई प्रोजेक्ट देंगे तो तीन-चार महीने में निट्टा दूँगा साथ में पढ़ाई भी करूँगा बचपन से ही आपके साथ हो इसलिए काफी फील्ड वर्क जानता हूं मुझे तुम पर विश्वास है तुम्हारे पास से मुझे जो अच्छा लगता है तुम्हारा विश्वास इनसान चाहे कुछ भी करे लेकिन अपना विश्वास कभी नहीं खोना चाहिए आपने मुझे गलत नहीं समझा यही मेरे लिए काफी है तुम्हारे अंदर ये की बुरी आदत है और वही तुम्हारी उलजन है सर यही सर अरे मुझे अंकल कहके बुलाव ना तब हमारी दूरी कम हो जाएगी ना एक्सक्यूज मी सर हेलो हेलो कब से इंतजार कर रहे हूं जल्दी आना प्रैक्टेकल में हूँ अभी पहुँचता हूँ हाँ हेलो प्रै आव इसकारी आ गिया कितने देर से इंतजार कर रहे है भूक लगने लगी है हमेशा की तर है जो भी घास पुझ मंगाते हो और कर दो तुमारी एंगी लेना जोड़ी एकदम से मत देखना देखो भाईया यही बिल्कुल सही टाइम है तुम अपना हाट ओपन करके हाट ओपन करके बाइपास सरजरी करनी है क्या नहीं जो भी मन में है वो बोल देना अबे तो उसके लिए हाट क्यों ओपन करा रहा है मुझ ओपन करना काफी है ठीक है मैं बात करके आता हूँ ज्यादा मंगा कर बिल मत बढाना हूँ क्या हूँ अरे हिप्पोपोटमोस की तरह मुझ खुल के क्या कर रहा है तुझे इतना समझाय है फिर भी तू नहीं मानता है मेरे ग्रूप की लड़की वसंता को पटाने के लिए केंटीन में आके बैठा है तुझे मुझे देखके डर नहीं लग रहा है तुझे देखकर डरने के लिए तू कौन है भूथ है या प्रेथ है क्या है तू तू मेरे काउंटर के उपर काउंटर दे रहा है तेरे मरने का काउंटिंग शुरू हो गया ये तेरे हाथ में क्या है फुल जड़ी छुड़ाते समय जल गया क्या चल दिखा मेरे सामने मेरी बहन को अपनी आँखों से देख कर बता देखना तो क्या तेरे सामने चुग कर दिखाएंगे लेकिन ऐसा गिरा हुआ का मैं नहीं करता हूँ ये दोनों है ना ये करेंगे जाओ रहे जूते छोड़ना जा देखो ऐसे जा रहे जैसे ऑलिम्पिक में जाने वाल अभे साबुन लगा के नहा रहे हो क्या बस बस बहुत हो गया आजाओ आजाओ देख लिया ना छूने के लिए भेजाता उड़ा के ले गए अब तो मानता है ना मानता हूँ तुझे अपने जान की चिंता नहीं है मानता हूँ लेकिन ऐसा टेस्ट बार बार रखूंगा जिस दिन तु हरेगा उसी दिन टपका दूंगा क्यों भे आशू टपकाएगा क्यों रहे कैंटीन से खाली चावल की बोरियां लेकर उसे फड़वा कर टोपी सिलवा कर भिखारियों की तरह शकल बनाकर यहां खड़ा हुआ है और मुझे धंकी देता उसामा बिन लाडन की तरह है गुबारा दे यार यह ले इसे हाथ में पकड़ कर हिलाते रहना ४कम से कम ठीक से जोकर तो लगेगा दबा जो और से ए मेरी एंजरी जूली हस रही है और यह द możemy तुम्हारा है अब ये मूग क्यों मत कर दिया हस ना वसंता हस तुम्हारी ये चेहकती हुई हसी से मेरी सासे महकने लग जाती है मेरा मन मचनने लगता है समझो ना वसंता दर्द हो रहा है हात में दर्द है मुझे देखकर हसते रहना लेकिन बाद में ये मत कहना मैं ये सब न अगर तुमने ऐसा कुछ कहा ना तो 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 सिर के ओपर ऐसे यह क्या कर रहा है आओ भाईया करक्ट टाइम पर आ जाता है आ के अपनी कुर्सी संवालो जानता था कि गर्मी में बहुत तप्ते हुए आओगे इसलिए ही लेकर रखिये लाना और रखना हमारा ही तो अगर डरोगी तो इस जनम में आईपेस नहीं बन पाओगी मेरे अंबिशन को लेके तो मजाक मत करो मैं मजाक नहीं कर रहा हूं आईपेस बनने के लिए तुम्हें कुछ बदलाव लाने होंगे मेरे अंबिशन की बात छोड़ो छोटी-छोटी बात पे गुस्सा होते हो त मेरे जाने बिना तुम क्या क्या करते हो यह मैं जानती हूं क्यों मैंने ऐसा क्या किया कुछ भी ने किया ए घुमा अफिरा के बात करने के बजाए सीधी बात करें कल पिताजी से क्या बात की वो तो उन्होंने ही बता दिया होगा उपर सगे मैं भी बताऊं मुझे छोड़ दोस्तो इसलिए छोड़ दिया ओके, कमिंग चुद पॉइंट तुम जो प्रोजेक्ट करने वाले हो उसमें मैं भी पार्टनर तु और पार्टनर कोई अपने पेर पे कुलाडी मारता है क्या तु मुझे अपना पार्टनर बना ले ने तो बाद में फील करेगा मैं खुद साल में एक कॉंट्रेक्ट ही लेकर करना चाहता हूं इसमें तुझे 50% दे दूँगा तो कॉलिज की फीज कैसे भरूँगा एक काम करते हैं बिना मजदूरी के काम करना उसके बदले संत्रे की गोलिया दूँगा तुझे तो तुझे मैं नहीं छोड़ूँगी मज़ाग करता है मुझे पार्टनर बना ले मेरे शेर का आमा उन तुझे उधार में दे दूँगी जब तू पढ़ लिखकर कमाने लग जाएगा व्याज के साथ पुरा दे देना इसमें हस क्यों रहा है और नहीं तो क्या ये तो वही बात हुई जैसे कि मैं दाल लेकर आता हूँ तुझ चावल लेकर रा दोनों को अच्छी तरह से मिला कर गले तक दबा कर खाएंगे तुने मुझे क्या अली वाक कर समझा है चुरू चुरू ना यानि मुझे टेंशन देकर ही तो खुश होती है तो फिफ्टी-फिफ्टी मान जाओ ठीक है देकर मरूँगा जिप खिसमती ऐसी है ओके पार्टनर तु आह एक्स्क्यूज में येस इनसे मिला है अके सर आइल इन्फॉर्म थेंक्यू यूर वेलकम बोले पिताजी हाँ वो आ गही है ठीक है मैं बाद में फून करती हूँ अच्छा नीचे की शर्फ में आपकी टाबलेट रखी है खाना भी रखावा है खाना खाके दवाई ले लेना मैं जल्दी आ जाओंगी हाँ हाँ जरूर मिल जाएगी अपना ख्याल रखना मैं आ जाओंगी आप बोलना क्योरी इंट्यूवी के लिए कितने लोग आए है छे लोग है तेरा लखी नंबर साथ है ना हाँ एक और आ जाएगा तो साथ हो जाएंगे पुड़ेरी अगली सीट खाली पड़ी है ना वेकिन करवाली तो ये नौकरी तुझे ही मिलेगी थैंक्स यार बाद में मिलती हूँ सॉरी इस तरह जगा बदलने से ही मेरा लग चलता है बहुत नर्वस दिख रही हूँ अभी तक कितने इंट्रिव्यू दिये है पांच यानि चार में सेलेक्ट नहीं हुई कौन सी डिगरी की है बी सिविल पिता जी क्या करते हैं? प्राइवेट आइवल्स में थे अब नहीं है तुम्हारी उमर? 23 तुम्हारा नाम? लेकिन तुम मेरा इंट्रिव्य की ले रहे हो क्या मैं जान सकती हूँ? मैं यहां की सेलेक्शन कमिटी का मेंबर हूँ बैठो, और कैसे हो, फाइन, तुम्हारी मा किसी है, मा भी अच्छी है, ये मेरी डीटेल्स है, अरे ये क्या कर रहे हो, साब जी के कहने के बाद ये सुब किस लिए, प्राजेक्ट फाइल रेडी पड़ी है, एक छोटी सी बात है सर, मुझे नहीं पता था, यहाँ पे इंट् ये काम अगर उस लड़की को मिलेगा, तो उसका विश्वास और बढ़ेगा, और उस पर जो परिवार निर्भर है, वो भी खुश रहेगा, अगर वो तुम्हारी जान पहचान किया, तो उसे भेज दीजी, वो आईगी सर, उसका नाम क्या है, नहीं जानता सर, लेकिन झाल झाल अरुन, अरुन, हाँ, क्या हुआ मा, जा रही हो क्या, हाँ बेटी, वो भी तयार हो गए है, साथ में मैं भी जा रही हूँ, ठीक है मा, लेकिन कल रात तक वापिस आ जाओगी न, मुझे भी ऐसे ही लगता है, मैंने जो कहा था याद है न, सुभे कॉफी के साथ उसे जगा तु सोता मत रहना, कॉलेज की छुटी है बोलकर दोनों घूमने मत निकल जाना, और ना ही उसे अकेले जाने देना, ध्यान रखना, तुम आराम से जा कर आओ मा, हम लोग के अभी भी बच्चे हैं, मा के लिए बच्चे हमेशा बच्चे ही रहते हैं, मतलब जाने के चक्कर में से मना किया, तु उसका ख्याल रखना, ठीक है, मैं चलती हूँ अपना भी ख्याल रखना, ठीक है मा, मैं समाल लोंगा, ए वसंता, गेट आप, उठो उठो, मेरी राज कुमारी, मेरी नाजुक सी गुडिया, उठ जा उठ जा, इससे काम नहीं चलेगा, हाई अरुन, यह बता, तु यहाँ पर कैसे आया, राज कुमारी के लिए कॉफी लेकर आया हूँ, लेकिन आज तो छुट्टी है ना, आँटी बाद में कॉफी लाकर दे दे देंगी, तु चा के सो जाजा, आज मा तुमारे लिए कॉफी नहीं लाने वाली है, वो तो अभ हाई तक सो रही है, हाई, फिर तो आज पूरा दिन बार घूम सकते हैं ना, पहले उठके कॉफी पी ले, यह ले, पकड, आँटी साथ में क्यों गई, मैं यहाँ पर हूँ ना, इसी इहमत से गई है, तुझे और क्या चाहिए बोल, आँटी क्या क्या करती थी पता है, तु वो सब कैसे करेगा, जो बनाना होगा, वो मैं बना लूँगा, तुझे क्या चाहिए वो बोल, ठीक है, ब्रश कर दे, क्या कहा, तेरे दात मैं साफ करूँ, कहा था न, देखा, तु वो नहीं कर सकता, यह यह तुझे कुछ ओवर नहीं दिखता है, फिर नहलाने के लिए ब अच्छू रास्ते पे, ठीक है, तु जा कर ब्रश और पेस्ली करा, अच्छी खासी पागल है, ए जरा रुक, तुझे हुआ गया है, सुबह से ही अजीब सी लग रही है, तेरी यह जो हरकते हैं न, मुझे पता नहीं क्यों अजीब सी लग रही है, सच का हारुन, मुझे भ अपन सा लग रहा है, बिना देखे ही फोन में लव कर रहा हूं, क्योंकि देख लोंगा तो कट हो जाएगा ऐसा डाउट है, ठीक है, ठीक है, देखते है, मैं तुम से मिलूँगा, अच्छी तेरा मूँ क्या सिर पे चिपका हुआ है, जो उचाल उचाल के पानी पी रहा है नाट माइ मिस्टेक, इसकी मिस्टेक है, ये क्या सोने का ग्लास है, उपर से इसमें चेन बाद के रखी है, यहां क्या हो रहा है, क्लास के दाइम पे यहां क्या कर रहा है, रजाना डून रहे है, सर, धाय लाग फीज भर के पढ़ाई करते हैं, और हमारे लिए तुम एक न क्यों हो रहा है, हमें किसी बात पर टेंशन नहीं होना चाहिए, तुमारे पास मोबाइल है, निकालना, कितने का, दस हैार का होगा, बारह हजार का, जरा इस पर बात करना, है तुम पानी पीरे, हमें बिल्कुल टेंशन दिना नहीं चाहिए, मोबाइल चला गया, उस सोचा, कहीं आप जरूरी काम में बिजी न हो, लगता है तुम उसे कुछ खास बात करने आई है, तु अपने बात बताना, आप ये सब कैसे, हाँ बोलो, अरुन से प्यार करने लगी हूँ, पिता जी क्या सूच रहे हैं, मैंने कुछ गलत बोल दिया, तु आगे क्या बोलने वाली है, मैं सुनने के लिए तयार हूँ, बोल, वही जो मैंने अभी कहा, अब मुझे क्या करना है, ये भी बता दे, वो नहीं जानती, लेकिन आप से बोलने का मन किया, बोल दिया, तुने जो फैसला लिया है, उस पर तुझे अटल रहना होगा, ज से स्यादा मुझे और क्या चाहिए, प्यार करने के लिए, लेकिन अरुन कैसे रियक्ट करेगा, पता नहीं न, उसके दिमाग में तो कुछ और ही चलता रहता है, उसे पहले से ही, वो नौकरानी का बेटा है, तु मालिक की बेटी है, इस बात का कांपलेक्स है, कहीं ऐसा न ए, और कितनी तेर इंतिसार करूँ, अब तो आरे हैं नहीं, ऐसे ही बोलती रहना, हेलो मिस्टर ओफिस सर, हाई, तुम यहाँ, और कैसी हो, चलो याद तो रखा है, आपको जॉब मिल गया क्या, मुझे तो नहीं मिला, माई बैड लग, अगर मैं कुछ का हो तो बुरा तो अरुन, तुम्हारा नाम, एक छोटा सा सस्पेंस, अगली मीटिंग में बता दूँगी, बाई, सुनिये, वो आपको कुछ बोल कर गई है क्या, रूम में दिखाई नहीं दे रही है, वो यहीं कहीं हो कि बैट क्या खाना, देखता हूं, हलो, अरुन, मैं बोल रहा हूं, व तु फुरी तरह से फच गई है, पिता जी का फोने ले बात कर, हेलो, क्यों, खाना-खने नहीं आई, अरुन के साथ खालूंगी पिता जी, अच्छा, ठीक, ठीक है, मा को घुसा आए, उससे पहले आ जाना, जी अच्छा, थोपड़ा देखो, वो अरुन के साथ ही खा रही है, ये क्या शुरू कर दिया, वहाँ जाके खाने के लिए, आजाने दो उससे, सिर पे चड़ गई है, प्रुन के जास आने रहे हैं, कर दो कर दो कर दो हुआ कर दो कर दो कर दो कर दो हाई अरुन किया अरे यह क्या पीट में खा जा रही है ज़रा से खुजा देना जाना सब समस्ता हूं मुझसे तुझे कोई काम निकलवाना होगा वो काम क्या है यह बता अरुन तु मुझे आज बाहर लेकर चलेगा अब समझ में आया तेरी मां से जाके मैं बात करूँ इसके लिए किसी और को धून और जा यहां से तु चाहे कुछ भी सोच ले पर तु अब भी मेरे साथ चल रहा है मैंने का ना मैंने ही चलूँगा प्लीज अरुन चलना क्या हुआ बेटी इस तरह से क्यों बोल रही है बस ऐसे बाहर जाने के लिए बोला तु चलने से मना कर रहा है अकेली जाओंगी तो मां डांटेंगी ना आप ही बोली आंटी एई अरुन बच्ची बोल रही है ना लेके जाना तुम आ गई इसकी सपोर्ट में तुम इसके ओपर बहुत लाड कर रही हो सुन अरुन ये लोग इतने अमीर होते हुए भी इतनी इज़द दे कर बुला रहे है तुमने शुरू कर दिया अपने उपदेश इसकी मा से डाट मुझे पड़ेगी तु अगर साथ में जाएगा तो कुछ नहीं बोलेंगे तु साथ में जा तो उसके लेके ऐसी जाओं ए तु जाना मैं नहा क्या आता हूँ ओके थैंस अंटी आज एक्जाम है किसी के अंदर भी सिंसियाटी है मैं अकेले एक घंटा पहले आकर यहाँ पर वेट कर रहा हूँ और इसे देखो चछंदर की तरह कैसे देख रहा है वो एक्जाम का हॉल है जेनरल डिब्बे की तरह देख रहा है और जाओ या नहीं सोच रहा है तेरी समस्या क्या है कुछ नहीं है तेरे दिमाग में कुछ नहीं जानता हूँ बात सुन पहले बातरूम जाकर हाँ एक्जाम में पास हो जाएगा बातरूम जाने का पास होने से क्या संबंद है मुझे जल्दी से दे ना मैं क्या यहाँ सुलब सौचालें का टिकट बाट रहा हूँ यह कोश्चन पेपर का तोकन है यह पीजी के लाइन में लग किया जा जा टोकन ले लिया ना आल दे बेस्ट जा आओ राणी औरिजिनल टोकन है ना यह अल दे बेस्ट बातरूम जा कर रही इडिएट बाद में फील करेगी अभी एक क्वेश्चन पेपर और बच्चा है यह बातरूम गया था मैं क्या सोने जारू पहले बातरूम जाओं जागतेवे बातरूम नहीं जाता है क्या बात मत करने तो भूल जाओंगा A for apple, B for boy, C for cat देखा एक्जाम के लिए साइंस की बुक पढ़ रहा है यह लोग पढ़ाई के नाम पर कलंक अच्छा है एक्स्क्यूज मी क्वेश्चिन पेपर आउट कर रहा हूँ एक बचा है ले लो तो आओ, इससे तो कहीं जागे डूब मर पेपर बेश ले ले ना यार किसी और पर नहीं मुझे अपने दिमाग पर भरोसा है कोई लड़की साथ में नहीं होनी चाहिए बस, friend हो या सगा बाप हो अपमान करने से नहीं चुकते क्यों यार तुम्हारे लिए क्या है मेरे लिए एक मिनिट मिना ये क्या, एक्जा में कोरी-कोरी जा रही है ये ले, फूल, ये लगा के ससधच के जा जा, और हाँ, मेरे आगे बैठना ठीक है, वही बैठना ये, क्लेक्शन निकाल यार, बातरू में बहुत मुश्किल से टिकटे मेची है चुप चाप मेरा शेयर देना ऐसे बोल रहा है, जैसे बहुत सारी BMW कार सेल्स कर दी और शेयर चाहिए अबे यार, अगर मुझे शेयर नहीं दियाना ये बात सबकी बिट में शेयर कर दूगा क्यों रहे, धंकी दे रहा है ऐसा भी समझ सकते हो इसका मतलब तुझे शेयर चाहिए ले, पहले इसके बैठा भीचे बात में मांगना ये वीलू, उस लड़की से जड़ा पीपर लेके दे दो ना लड़की से फुप, अंधा कहीं का मेरी खुद समझ में नहीं आ रहा है कि मैं क्या लिखूँ कोश्चन पेपर बेचकर बहुत कमाई की है ना अब तुम ही फस गया देखा इसलिए जो करते वो सामने आता है चिपकली चाहे कितनी भी बड़ी हो जाए मगर मच नहीं बन पाएगी ये जब मैंने इसके बालों में फूल लगाए थे तभी उसमें बिट पेपर लगा दिया था अब ये छटाक भरका होते हुए जब तू इतना सोच रहा है तो हाथे की साइस का मेरा ब्रेइन कितना सोचता होगा चुप चाप लेक देखाऊंगा अगर तुझे दिखाई दे सके तो लिख लेना किताब लेकर पढ़ता है किताब लेकर पढ़ता है मुझे क्या करने को बोल रही है कुछ करना यार तुम मार खाएगी मुझे पढ़ने देगी किन चोड़ना चोड़ना तो चुप कर आदेते हो इसे ऐसे ही छोड़ना ठीक नहीं होगा ये खुद भी नहीं पढ़ेगी और बेचारे उस अरुन को भी नहीं पढ़ने देगी तू इस तरह की बात क्यूं करती है आराम से समझाएगी तो समझ जाएगी वो सब मैं नहीं जहनती हूं मैं ऐसे ही हू चाहो तो इससे पूछो जब देखो इसके पास चली जाती है ना इसे पढ़ने देती है ना इसे सोने देती है ठीक है ठीक है तुचुप रहे मैं बात करता हूं तू आजा दो तीन चार अरे वह ई। बात meant हुगा नंबर उन मैं श्के आटो जाज कं इसे क्यों चल्रा यह समझ में नहीं आया मैं फेलो गया ओं शेह विना पड़े क्या प्ला कर सकते। क्यों नहीं कर सकते हैं? कहसे यार बताना मुझे? ना पड़े पास करने के लिए यूरिन पास कर सकते हैं तु जाके पहले पास कर के आ? अबे जाना है मेरे टांगो के बीच में कौन को गोच आ? मैं हूँ अपना रिजल देखने के लिए यह कॉलेज का सेक्षन है यह प्री केजी एल केजी के लिए प्रोग्रेस कार देते हैं आया के पास होगा जाके ले ले देखो मेरे इंचर्ट मत करो पहले ही मुझे नंबर दिखाईने दे रहा है क्या नंबर नहीं दिखाई जा रहा है अरे मैं लिस्ट नहीं देख पा रहा है तेरी हाइट कम है ना तेरी साइस के लिए तो नीचे चिपकाना चाहिए था खेर अब तो कुछ नहीं कर सकते एक बार उठाऊंगा ठीक से देख लेना ओके देख लेना ऐसे ही बार निकल जा फेल होने वालों ने देख लेया तो जान से मार दा लेंगे देखा तुने पिद्दी से लोग पास कर जाते हैं और हटा कटा बनके फेल हो गया है शरम नहीं आती तु एक काम कर उसके पैरों को धोकर रोज आना पी लेना तब अच्छे मार्क आएंगे मार्क नहीं आएंगे पी लिए आएगा चलना नमबर ही नहीं है खेल छोड़ ना अगरी बार साथ में लिख देंगे कम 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 ओकी रिलाक्स ये क्या पास करने वाले तेरा हाथ चुम के जा रहे है इनके पास होने का कारण प्रोफेसर नहीं है ये हाथ है गनित के तरह उल्जाँ मत सच बता न इन सब लोगों को क्वेश्चिन पेपर दे देकर पास कराया इसी हाथ ने इसलिए सम्मान दे रहे है ये तु क्या कर रहे है इसी हाथ हो सब को टोकन दिया था इसलिए ये वाला हाथ अब पता नहीं कितने सब। वरसे एगजाम हाल में एसे मेस अरुन जरा रुखना तुम लोग लंज के बाद आना कितनी विकेट गिरी है एसे पास होकर जीतने माले दिखाते हैं तुम इसे ऐसे दिखाओ अब हम क्या करें है तो तू सब कर चुका है ना पढ़ाई के टाइम पर लग करेगा तो फेल होगा ही ना तुम लोग उन तुझ पर कितना विश्वास रखा तुझे इतना पढ़ाया लिखाया उसका तुने यहीं सिला दिया अच्छा होता कहीं मर जाता अब छोड़ ना लक्ष्मी यह सब इसकी करतूत है अच्छे खासे पढ़ने वाले को भी खराब कर दिया मैं उसी दिन बोल-बोल के ठक गई पर मानता कौन है अब चुप-चाप रहने से क्या फाइदा मेरी बात मान लेते तो बस कर तुझ जरा चुप-चाप रहे जो होना था वो हो गया क्यों बेटी इसका असली कारण क्या है मैं बता दूँ तुम्हारा लव यह आप क्या बोल रहे हैं एए क्यों बेटी मैंने तुम दोनों को अकल्मन समझा था पर मुझे बेखूब बना दिया प्यार मन का मेलद होता है गंदा नहीं होना चाहिए तुम दोनों आपस में प्यार करते हो यह जानकर में कितना खुश्वाथ पता है क्यों क्योंकि मैं समझता था दोनों जिम्मेदार हैं इतना ही नहीं अरुन तुम पर बहुत भरोसा किया मेरी लड़की में तो बच्पना है सोचा तुम समझदार हो लेकिन तुम भी दो पेपर में फेल हो गए हो बस इसी बात से मैं जरा दुखी हूँ ये सोच सकते हो के हम इतना चिला क्यों रहें एक आखरी साल है अगर आज भूल का एहसास नहीं कराया तो अगले साल नहीं करोगी इसकी क्या गैरेंटी मेरी बात सुनो माबाप आजादी देते हैं तुम्हारे विकास के लिए खराब होने के लिए नहीं अरुन तुम एरोनाटिक इंजिनियर बनना चाहते हो वो IPS बनना चाहती है तुम्हारा ये एमबिशन लोख आक में ना मिला दे ध्यान रखना मेरी बेटी बहुत शानो शौकत से पली है लेकिन तुम वैसे नहीं हो दुखों से घिरे हो हमेशा ऐसे ही रहना चाहते हो इस बात को यहीं पर छोड़ दे वही इनके लिए तेरी आडवाईज होगी यह सब क्या है अप्लिकेशन कॉलेज एड्मिशन के लिए एड्मिशन के लिए यह तुम क्या बोल रहे हो सच बोल रहा हूं दूसरे कॉलेज में के सीची कॉलेज अफ टेकनोलजी मॉमबाई फाइनल एर में वहीं पर कॉंप्लेट करूँगा मा, बाप और दूसरों को विश्वास दिलाने के लिए और फाइनल एर में अच्छे मार्स लाने के लिए हमें अलग रहकर ही पढ़ना होगा तो क्यों मुझे इस तरह परिशान कर रहा है अगर हम प्यार ना करते तो कोई प्रॉब्लम नहीं होती हम दोनों साथ में ही रहते एक साल, मैं भला कैसे रहूँगी जस्ट वन एर ज़रा सोच के देखना कोई फीलिंग नहीं आएगी हमारे लिए, हमारे फ्यूचर के लिए क्या एक साल तक हम लोग अलग नहीं रह सकते रह सकते हैं, चाहे तो अलग रह सकते हैं पर कैसे रह सकते हैं जब से हम साथ में चुड़े हैं तब से हम एक दिन भी अलग नहीं हुए मन में जब ये प्यार रहेगा और हमारी पढ़ाई को डिस्टरब करेगा तो ऐसा नहीं होना चाहिए मन पे काबू रखना होगा क्योंकि हम दोनों अगर एक साथ रहेंगे तो हम दोनों को सब उसी नजर से देखेंगे सिर्फ इतना ही नहीं और जब हम दोनों साथ साथ में रहेंगे तो एक दूसरे से बात किये बिना भी नहीं रह पाएंगे काफी सोच समझ के मैंने ये फैसल लिया है दिल से तो मैं भी तुमसे अलग नहीं रहना चाहता दिल कितना दुखी होगा मैं जानता हूँ लेकिन सहेन करना होगा और इन सबसे उपर मेरी माँ मेरे बिना मेरी माँ बहुत दुखी हो जाएगी जब वो जानेंगी मैं उनसे दूर जा रहा हूँ, तो वो मुझे बिलकुल नहीं बेजेंगी, ये पड़ाई नहीं चाहिए ऐसा बोलकर, वो अपने साथ ही रहने के लिए बोलेंगी, घर में किसी को भी बताये बिना, कल सुबह सुबह निकल जाऊंगा, सिर्फ तुझे बता हुँ, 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 हुँ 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 तब तक मेरी जिन्दगी बहुत अच्छी थी सिबी है क्या सिबी कहां मिलेगा वहां जाके देखो बीच में सो रहा होगा ए उठना यार अरे रुक जाओ ना कहां जा रही है अब ए उठना भैसे है तू कब आया रहे कम से कम बोलतो देता बिना बोले ही आ गया कोई लड़की भगा के तो नहीं लाया ऐसा कुछ नहीं है यार कॉलेज इंट्रव्यू के लाया हूँ है और कितने साल तक पढ़ता रहे है मेरी बात छोड़ तेरा काम कैसे चल रहा है चल रहा है ना चार साल से इसी होटल में हूँ कैटरिंग का कम और दस साल तक बाद में सेटल हो जाओंगा बस ऐसी कट रही है यार ठीक है चल रूम में चलते है कर दो है देख तेरे लिया आज मैने चुट्टी डाली है रात को याद से पार्टी दे दे ना कॉलेज दो बढ़िया है यार चुप चुप चलना यार ठीके ठीके यार एक्सक्यूज मी सर येस अमेन सिट डाउन थैंक यू सर गुड मार्क्स and good remarks from all your professors very good I hope you maintain this I will sir, sure Oh, दिली के हो? जी हां सर You are the guardian, right? हाँ, जी हां सर तुमारा नाम? Sibi इसके friend हो? जी हां सर Just sign जी अच्छा Hey Arun, hey क्या है यार, बोलना? छे बजे याद से होटल पहुँचाना ठीक है यार बोलना नहीं बोल दिया ना, आ जाओंगा आ यार, इतनी देर क्यों हो गई? कौन है वो? जरे एक मिनिट लगता है इसे कहीं देखा है लेकिन तुम मेरा इंटर्वी के ले रहे हो क्या मैं जान सकती हूँ? एक मिनिट रुकाता हूँ तु जा कहा रहा है, अरुन ए, मेरी बात मानना यार वो तो एक बार्ड अंसर है वो हमारे बॉस के कंट्रोल में है बेकार की प्राब्लम मत करना वो यहां कैसे आई जानना है? ये सब यहां आम बात है वो यहां नौकरी धुनने के लिया आई थी पता नहीं इनके जाल में कैसे फस गई और एक बार जो फस जाता वो निकल नहीं पाता है तु यहां पढ़ने आया ना सिर्फ अपनी पढ़ाई को देख इस जमेले में मत पढ़ मेरी बात मान ले चल यहां से उसे पुछे भीना नहीं आउंगा उस लड़की से दुबारा मुलाकात ऐसे होगी मैंने सोचा नहीं था बिल्कुल भी नहीं जिंदगी में कितने लोगों से हम मिलते हैं उनी में से एक ये लड़की थी जिसे बुला नहीं पाया उस अंचाही घटना ने मेरी जिंदगी में जो दर्वाजा खट-कटाया वो यहीं से ए एक मिनट रुक तेरी सारी प्रॉब्लम मैं जान गया हूँ तुझे यहां से मैं लेके जाऊँगा नहीं अरुन पहले तुम यहां से चले जाऊ क्यों मेरे पर विश्वास नहीं है क्या तुझे समाल के मैं ले जाऊँगा कोई प्रॉब्म नहीं होगी तुझ पात मकर मेरे साथ चल वो मेरी गर्फरेंड है तुझा यह अच्छे लग रही है तुम जाओ अरुन तुझा यह लड़की चाहिए क्या लग के जाएगा क्या पसंद है तो छोड़िसी एक पप्पी दे दे सर यह मेरे दोस्त सर इसे पता नहीं है सर अरुन तुझा ना विकार के लफड़े में क्यों पढ़ा रहनी दो अरुन मुझे छोड़ दू अरुन नरेश क्या हो तुझे अरे यह क्या हो क्या है इदर आओ नरेश बस आटो आटो तुम यह से भाग जाओ जल्दी जाओ तुने इसे क्यों किया चल जल्दी चल तुने मेरी बात क्यों नहीं मानी वो कितना बड़ा आदमी है जानता है यहाँ जितने भी दादा है उनका बाप है गवाड़ फादर है उसके किसी आदमी पहात लगा वो चुपने बैठता है और जब पता चलेगा उसका बेटा तेरी वजे से मरा सोच भी ने सकता है क्या करेगा सबसे पहले तू एक बात जान ले हमने कोई गलती नहीं कि इन सब का फैसला वही करते हैं ठीक है पोलिस में जाएंगे तो हेई तू अभी भी नहीं समझा यहाँ पोलिस भी वही है और जजज भी वही उनके हाथों से बचपाना बहुत मुश्किल है अगर भेज भी बदलोगे तो भी पकड़ लेंगे शेह अरून वो वो तुम्हारी उम्र का था नरेश कोटला मेरा बेटा जो अब नहीं रहा और उसका बाप बिलकुल खाली हाथ तुम्हारे सामने खड़ा है और उसकी लाश वहीं पड़ी है बोलो तुम्हारे और हमारे बीच क्या दुश्मनी है जब से वह पैदा हुआ मैं हमेशा जीतता आया और जिन्दगी में कभी हार का सामना नहीं किया लेकिन अब बच्चे भी कहेंगे कि मुंबई को डराने वाला कोटला का बेटा एक मामुली इनसान के हाथों मारा गया है बोल तेरी मुझसे क्या दुश्मनी है सर जान बूच के कुछ नहीं किया सर तो उसके लिए मैं माफ कर दूं क्या अंजाने में भी किसी को माफी नहीं मिलती है ये जान ले मुंबई में कदम रखते ही तुम्हें हैसास हो जाना चाहिए था कि यहां किसकी चलती है तू ने इसे समझाया नहीं तू तो जानता था ना तू ने इसे समझाया नहीं उसपर हाट डालने से पहले सच में मैंने कुछ भी नहीं किया It's an accident It's an accident तू तो बहुत आसानी से बोल रहा है मेरे जिसम में आग लगी हुई है समझ में आया नहीं समझा न तुझे मैं समझाता हूँ अभी भी समझ में नहीं आया रोजाना मौत से खेलता हूँ मौत का खेल जानता है यही होता है मौत का खेल प्रवाइब झाल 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 तुमने अगर इसे जंदा छोड़ दिया ना तो तुम फिर से भागते फिरोगे शाबश अगर तुम यहां से नीचे जाओगे तो तुम्हें उठा के लिए जाने के लिए लोग इंतजार कर रहे हैं नए वो तुम्हारे लिए ठीक नए चलो मेरे साथ चलो तुम्हारी असली जिंदी की मैं दिखाता हूं चलो इसके बात कितने खून की है कितनी खून की नदिया भाई यह सब किसलिए सिर्फ और सिर्फ जिंदा रहने के लिए जिंदा रहना काफी है जब से यह फैसला लिया अच्छा बनके कैसे रह सकता हूं मेरा रास्ता बदलने लगा और जहां मैं जा रहा था वो एक अलग दुन यिरू GANGSTAR ! GANGSTAR ! शेघए डतल येदा वहले इप ढूंदा वहते GONGSTAR ! प्रोशि have the stars, oh wait I crash them and say I'm the best warrior you can ever blame me Don't have to blame me I'll get your job, yeah Stop complaining, yo I'll see you what you gotta, what you gotta need कि मेरि ऺेंर प्रूमसéta का फस दब थे झादि हो बद regular दिभल सब्सक्रा के तो चुट जबना तो लुट डवी अव thank not थैंस की झाल छुट्ट्टक कर थादि हर टो अस दो खट वी का Netz दो इंस्ट कर दो कि जन्दी क Brief 2007 में बंबई में जो घटना घटी ये मुझे लगता है पुरा डिपार्टमेंट जानता है दो बड़े डॉन ग्रूप के बीच जो ग्यांगवार हुई उसमें वो ग्रूप खत्म हो गए महराष्टा पुलिस ने ऐसा मान कर उनकी फाइलों को क्लोस कर दिया सर इससे पहले भी कई टीमों ने इस केस को इन्वेस्टिगेट किया है लेकिन ये डान कौन है कैसा दिखता है उसके हाथ की रेखा भी कोई आज तक पकड़ नहीं पाया तुम क्या कहना चाहते हो मैं समझ गया हूँ अभी तक क्या हुआ ये मीटिंग उसके लिए नहीं है सौरी सर अभी तक जितनी टीमों ने इन्वेस्टिगेट किया है वो अनुभवी थी जब वो कुछ भी नहीं कर पाए तो ये लिसन तुम जिस टीम के बारे में बोल रहे हो वो तुम मैं हम सब लोग नौकरी बीवी बच्चे ऐसा बोलकर नौकरी के सासाथ घर की चिंता करते हैं कभी भी देश की चिंता नहीं करते हैं लेकिन ये लोग और इसे नहीं हैं देश के लिए कुछ कर दिखाने का जजबा रखने वाले इन पांच लोगों को सेंटरल डिपार्टमेंट ने सलेक्ट किया है इन्हें कम नहीं आंक ना चाहिए तुम्हारी टीम की तरह एक और टीम इस केस को आज भी डील कर रही है क्यूंकि कॉम्पेटिशन होना चाहिए न देश द्रोहियों को जड़ से नेस्तो नाबूत कर देना चाहिए और ये तुम जैसे नौजावनों के हाथ में है रास्ते भले ही अलग हो लक्ष ये खो ये दो, ये सर, अल दे बेस्ट, थैंक यू, पिता जी मैं जा रही हूँ, ये क्या, क्या हो गया, तुमने तो अपने लक्ष को पा लिया, लेकिन तुम्हें इस पोस्ट में देखने के लिए हमसे भी ज्यादा अरुन की बहुत इच्छा थी, आज वो नहीं है इसलिए पित इस टीम में सेलेक्ट होने के लिए मैंने जित्ती कोशिश की, उसके लिए एक और कारण है, आरुन जहां पढ़ता था उसी शहर में इन्वेस्टिकेशन करने वाली हूँ, मुझे विश्वास है वहाँ जरूर आरुन का कोई क्लू मिलेगा तुम्हें आज भी विश्वास है कि वो जिन्दा है? प्लीज आप इस तरह की बाते मत कीजिए, उसे हम जितना जानते हैं उससे ज्यादा आप जानते हैं, उसके बाद भी आप इस तरह से बोल रहे हैं, पॉजिटिव बोलना चाहिए न, मुझे पूरा विश्वास है, आरुन को कुछ नहीं हुआ होगा तुम में जो विश्वास है, वो मुझ में नहीं है आंटी, आपको दुख पहुँचाने के लिए ऐसा नहीं बोला है, किस विश्वास से आप पित्ते सालोतों की बिंदी लगा रही हैं? पच्चिस साल पहले आपका पती कहीं कायब हो गया, वो कहीं न कहीं जिन्दा होंगे इसी विश्वास से न, वहीं विश्वास मेरा भी है मुझे पूरा विश्वास है अरुन इस दुनिया की किसी कोने में जिन्दा ही होगा जल्दी से उसे ढून कर आपके सामने लाओंगी तेरे इसी विश्वास के कारण मैं आज तक जीती आ रही हूं उसके बारे में सोच कर तब भी खराब मत करना जैसे ही कोई खबर मिलेगी तुरंट फोन करूँगी पिता जी मैं चलती हूँ चलती हूँ मा मिस्टर राश्षेकर, एसीपी, हीज अलसो फ्रम डिली हीज मिस्टर अमनाज सिंग, कुलिस कमिशनर आपको जी ये गाइड करेंगे और कुछ मुझ से पूचना है? ये सर, ओक, तलमी प्रम कोई पर राश्षेकर, ऑर कि नम कमाना, पह कमाना, और दुझी की गलेगी सर, ये नु आपको अंसर अंसर येस, आपको तो और ये स्वाइड कर दिस अभरएगी अब हमें जो फॉलो करनी है इस फाइल को दरसल डिपार्टमेंट ने जिस बात को सीरिसली सोचा है वो यही है सिर्फ मुंबई में ही 9 लाग से ज्यादा यंगस्टर्स ड्रॉक्स की चपेट में है और वाइरस के द्वारा लोगों में बिमारिया फैला कर फिर उसके लिए कुछ दवाईया बना कर उसके द्वारा कई लोग करोडों में कमा रहे है ऐसा और भी है हाँ और इन सब का कारण जो डिपार्टमेंट ने कहा है जिसे किसी ने नहीं देखा वो डॉन ऐसा इंसान का सपोर्ट हमारा डिपार्टमेंट करता है सोच कर दुख होता है ऐसी प्राब्लम अब नहीं आएगी ओके कम ये हेई ये क्या है मेरे न्यू वेबसाइट फोटोज उसके लिए इतनी ग्लैमराइज फोटोज क्यों डाले उनके रास्ते पर ही चलने के लिए मैंने कॉल गर्ल की एक वेबसाइट ओपन की है देखते हैं वरक आउट कैसे होती है सब्सक्राइट फोटोज क्या बात है आई जी के बास बहुत बड़ी लिस्टी है जी हाँ सर सर आप से मुझे एक परसनल हेल्प चाहिए सर हाँ हाँ बोलो ये मेरी जान पहचान का है आज से पांच साल पहले मुंबई में पढ़ने आया था लेकिन छे माईने के बाद ही इसका कहें कोई अता पता नहीं है उन सालों में आप यहाँ पर सर्विस में थे अगर आपने इसे कहीं देखा हो या आप कहीं दिखे और मुझे बताएंगे तो मेरे लिए हेलपफुल होगा कौन से कॉलेज में पढ़ता था के सीजी कॉलेज सर ओके मैं कोशिश करूँगा थैंक यू सर मुझे दिलगता कि इसे कुछ हो पाएगा I think it's going to be a risk ट्राई करके देखते हैं न तुम्हारी वेबसाइट देखकर कितने लोगों ने इन्वाइट किया होगा वो भी इतने बड़े शहर में मगर उनकी प्लानिंग औफ अप्रोच बहुत अलग सी है ये कैसे बोल रही हो ये अप्रोच देखने से मामूली नहीं लगती उनकी प्लानिंग बहुत सेक्योर है कलवाँ जाकर ही देखूंगी तुम अपना फैसला वेसे कब बदलती हो बी कैरफुल मेरे बॉस ने प्रोग्राम बदल दिया है अभी मैं जा रहा हूं उस लड़की को छोड़के आजाओ ठीक है चलो यह क्या वसंता और कितने देर इंतजार करें हमें इंतजार तो करना पड़ेगा क्योंकि CBI ने जो खबर दी है वो एकदम पक्की है हम पांचों के अलावा डिपार्टमेट में कोई और ना जाने इसलिए हम यहाँ वेट कर रहे हैं मिस्टर रेक्स हम अकेले में बात करें नाट नेसिसरी यह लोग मेरी बैच के हैं कोलीक्स के अलावा हम सब में अच्छी दोस्ती भी है हमारे डिपार्टमेंट के अनुसार वो दोनों के दोनों गैंग बिजनस के चलते आपसी मुठ भेड में नहीं मरे हैं बीच में किसी और एक्स ने आकर दोनों गैंग का सफाया किया है सिर्फ इतना ही नहीं अल्रेडी जो नेटवर्क अंडर ग्राउंड था वो एक्स फोलो करके उस नेटवर्क का डॉन बन गया वो है कौन वो दिखता कैसा है वो आया कहां से ये बात उसके गैंग में कुछ लोग नहीं जाते ये भी सच है इतना ही नहीं वो एक्स अपनी सेक्यूरिटी के खतर पूरे 24 घंटे किसी भी एक देश में नहीं बिताता है हम इंट्रेस्टिंग ओके मिस्टर रेक्स लेकिन ये जो इंफोमेशन है हमारे लिए किस तरह काम आईगी मैं अभी उस पॉइंट पर नहीं आया क्यूंकि उससे पहले एक बात और है दो साल में एक बार अलग-अलग कंट्रीस से अंडर वोल्ड के डॉन्स एक जगा पर आकर मिलते हैं और इस साल उनके मिलने की जगा मुंबई है मुंबई में कहां पता नहीं ये बहुत सिक्रेट रखा हुआ है लेकिन ज्यादा तर उनके जगा हाई-फाई होटेल होती है जगा हाई है और चाल एसी मुलकात होगी सोचा नहीं था ना इतना चुपचाप क्यों है जबान रुख गई न सो पुरानी कोई भी बात बोलने के लिए तैयार नहीं है कैसे बचके भागों यही सोच रहा है ठीक है तेरे रास्ते पे आती हो पुरानी बातें बोलकर अब कोई फाइदा नहीं अब मुझे क्या करना है वो बता तूने जो गल्ती की है उससे तू कित्ती बड़ी आफ़त में पढ़ गई है जानती है मेरी ताकत को जाने बिना मुझसे मत खेल वसंता मेरा नाम लेने की तुझ में कौन सी योगेता बची है द्रोही तू देश द्रोही है प्यार अपना पन सब कुछ ये सब भूल सकते हैं लेकिन एहसान भूलने वाला इंसान ही नहीं होता पिताजी ने तुझ पर कितना भरोसा रखा था तूने उनका भी भरोसा तोड़ दिया ये तू ऐसा बोल के मुझे कंफ्यूज नहीं कर सकती छह जबान बंकर सही में मेरे पिताजी जीनियस है तू बहुत बड़ा घुन्ना है वो बोला करते थे और वो तूने साबित कर दिया तेरी मा तेरे लिए कितना तरपी है पिताजी ने तुझे कहा कहा नहीं ढूंडा तुझसे बिछड कर एक एक दिन आसु बहा कर मैं कितना रोई हूँ और ये सब तेरे लिए जस्ट लाइक देट हो गया मेरी हकीकत तू नहीं जानती और ना ही वो मैं तुझे समझाना चाता हूँ तो ऐसे क्या जरुवत पढ़ गए खून करने के लिए और पढ़ने वाले बच्चों को ड्रग एडिक बना दिया तुझे दुनिया की दॉलर चाहिए उसके लिए तु मासूमों की जान से खेल रहा है यही सब तेरे लिए जरूरी है तुझे यह सब भुगतना पड़ेगा अरे जिन्दगी में भुगतने के लिए और बचा ही क्या है हां तुझसे बिछड कर मैं बहुत कुछ भुगत चुकी हूँ और सबसे ज्यादा मेरा अरुन एक क्रिमिनल है जिस पल मैंने यह जाना मैं तो मर ही गई हूँ मेरा अरुन जिन्दा नहीं है जब सबने कहा तो मैंने कहा नहीं वो जिन्दा होगा अरुन को कुछ नहीं हुआ होगा देखना वो मुझे मिलेगा ऐसा विश्वास जगाया हमारे प्यार ने इन फैक मैं जो यहां पोस्टिंग पर आई हूँ तुम मिलोगे इसी विश्वास के साथ लेकिन मेरा अरुन एक क्रिमिनल निकलेगा ये मैंने सूचा भी नहीं था डिपार्टमेंट के जाने बिना तुझे यहां क्यों लेके आई पता है कि सब कुछ छोड़कर तु सरंडर कर देगा तेरी सजा कम होगी हम साथ में जीएंगे वैसे भी लड़की को सब स्वारती बोलते है मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता हाँ मेरी इस यूनिफॉर्म पर अगर दाग भी लगे तो मुझे उसकी भी चिंता नहीं मैं तेरी लिए कुछ भी कर सकती हूँ अरुन यह तो क्या कर रहा है जब तक यह दुनिया रहेगी मैं तो क्या वो भगवान भी अगर चाहे तो इस नेट्वर्क का कुछ नहीं कर सकता अगर मैं नहीं रहा तो कोई और होगा वो भी नहीं रहा तो कोई और होगा इस जनम में अपनी माँ से मिलने की ताकत मुझ में नहीं है हो सके तो अपने आपको बचा लेना क्योंकि अब अगर मैं भी चाहूं तो तुझे नहीं बचा पाऊंगा हमारा नेटवर्क कहीं भी कुछ भी करने के लिए किसी से परमिशन नहीं लेता है गुद्पाइ यू कमीन अजवर्क वार्ण तू मेंस वार्ण घुद्पार्ण करेंग ऑ्श अभर्क करेंग अभर्क करेंग प्टेरे से पन्से दोकत हो नहीं पकु खिल невें को कहे विर गब Works नहीं में उहीं भाज की लुट के पर सुध को ब क्या करें लुटी से कि फिर टो को मीशी पुट ही लुटेः नहींите लग्या दोला क सकते प्यों हिलना मत अपना पुलिस का दिमाग मेरे पास मच चलाना बास पकड़ लिया मैंने कहा थाना कि अगर मैं भी जाओं तो तुझे नहीं बचा पाऊंगा अगर झाओंग प्रभी गचाँे अधा हुझे दुझे, तुझे, विला प्रॉवड प्रभी घचाँडों दुझे, प्रभी चाँडे लिए झाल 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 झाल